यदि किसान भाइयों आपके धान की फसल में बालियाँ निकलने वाली हैं और आप सोच रहे हैं कि ऐसा कौन सा खाद डालें जिससे कि पैदावार और अधिक बढ़ाया जा सके। दोस्तों, बालियाँ निकलने से पहले जितने भी खाद आपने डाले हैं वह खाद पौधे पहले ही ग्रहण कर चुके होते हैं और अब आप सोच रहे होंगे कि बालियाँ निकलते समय कौन सी खाद डालें। तो हम आपके लिए एक ऐसी खाद लेकर आए हैं, यदि आप सिर्फ और सिर्फ अस्सी रुपये प्रति बीघा खर्च कर लेते हैं तो आपको धान में जो बालियाँ निकलेंगी वो काफ़ी लंबी बालियाँ निकलेंगी, दाने से भरपूर बालियाँ निकलेंगी। ए टू जेड जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाले बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लें ताकि अगली व इम्पोर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि आपकी फसल 50 से 60 दिन की हो चुकी है, फसल गवोट अवस्था में है, लेकिन बहुत से किसान भाई कमेंट कर रहे थे कि फसल का पीलापन ग्रोथ रुकी हुई है, तो इसके कुछ कारण हो सकते हैं। पौधे के अंदर पोषक तत्व की कमी, जरूरत से ज्यादा पानी की मात्रा, खरपतवार नाशी दवाओं के स्प्रे से भी पीलापन आ जाता है। दोस्तों, पौधे के अंदर पोषक तत्व की कमी के लिए सही समय पर सही खाद की जरूरत पड़ती है। यदि आप नहीं डाल पाओगे तो निश्चित तौर पर पौधे की ग्रोथ रुक जाती है और पौधे में अधिक से अधिक कल्लों का फुटाव नहीं होता है और फसल के अंदर जितने कल्लों की संख्या कम होगी उतना ही उत्पादन कम निकल कर आएगा। तो इससे बचने के लिए खाद प्रबंधन फसल के अंदर ज़रूर अपनाना चाहिए। जैसा कि यदि आपकी फसल 25 से 30 दिन की हुई होगी, उस टाइम आपको डालना था नाइट्रोजन, जिंक सल्फेट, पोटाश, सगारिका, ये सभी पोषक तत्वों का इस्तेमाल किया होता तो पौधे की ग्रोथ का काफ़ी तेज़ी के साथ होती और अधिक से अधिक कल्लों का फुटाव होता है। इसलिए ज़रूरी होता है कि फसल के लिए खाद प्रबंधन का विशेष ध्यान रखना चाहिए। बात करें कि बालियां निकलते समय किस खाद का प्रयोग करें ताकि फसल से अच्छा उत्पादन लिया जा सके, तो अब मैं जो फार्मूला बताने जा रहा हूं, यदि इसको बालियां निकलते समय पहले आप इस्तेमाल कर लेते हैं तो वह फसल के लिए रामबाण का कार्य करेगा। आपको लेना है पोटास और फास्फोरस, ये दोनों ही पोषक तत्व बालियों में दाने भराव में पौधे के तने को मजबूत बनाएगा। बालियां निकलेंगी वो काफ़ी लंबी बालियां निकलेंगी, बालियां एक समान दाने का भराव होगा। पोटेशियम फास्फोरस के साथ साथ यदि आप बोरॉन का इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फायदा फसल के अंदर होगा। बोरॉन बालियों में फूल से दाना बनने में अहम भूमिका अदा करता है। बोरॉन से परागण की क्रिया में बहुत तेज़ी से वृद्धि होती है। बालियों के अंदर अधिक से अधिक दानों का भराव होता है। इन तीनों खादों के खर्चे की बात करें दोस्तों तो लगभग 80 से 90 रुपये प्रति बीघे के हिसाब से खर्चा आने वाला है। पोटेशियम फास्फोरस के लिए आप एनपीके खाद जैसे एनपीके जीरो बावन चौंतीस, जिसमें फास्फोरस बावन परसेंट और पोटेशियम चौंतीस परसेंट मिल जाता है। इन तीनों का मिश्रण लेकर यदि आप बालियाँ निकलते समय कर लेते हैं तो लगभग लगभग आठ से दस दिन बाद आप देखेंगे कि धान की फसल के अंदर एक साथ एक समान आकार की बालियाँ निकल रही हैं और जो बालियों में दाने भरेंगे वो बिल्कुल हेल्थी दानों का भराव होगा। दाने हमारे मोटे, लंबे, चमकीले और वजनदार दाने भरेंगे, जिनको यदि आप मार्केट के अंदर बेचोगे तो सबसे ऊंचे रेट मिलेंगे और जो आपका उत्पादन है वो भी अन्य किसानों की अपेक्षा सबसे ज़्यादा निकल कर आएगा। तो आप भी कम से कम खर्चे में मात्र 80 से 90 रुपये प्रति बीघा खर्च करके शानदार उत्पादन ले सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, जल्दी ही मुलाकात हमारी अन्य वीडियो में होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय जवान जय किसान।